नमस्कार, मैं doctor Rajesh Kumar Verma, senior consultant orthopaedics and joint replacement, Manipal hospital Ghaziabad से बात कर रहा हूँ। दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक बहुत ही फोकस्ड और <clears throat> पिन पॉइंट टॉपिक की, जिसका नाम है high tibial osteotomy. High tibial osteotomy, high मतलब ऊपर की तरफ, टिबियल मतलब पैर की जो हड्डी होती है उसका नाम टिबिया होता है, ऑस्टियोटमी मतलब कि हम उसको काट के सीधा या टेढ़ा या छोटा या बड़ा किसी भी एंगल में हम ऑस्टियोटमी कर सकते हैं। High tibial osteotomy हम करते हैं ऑस्टियोआर्थराइटिस में। ऑस्टियोआर्थराइटिस जो कि एज रिलेटेड हमारे जॉइंट्स का घिसना उसको कहते हैं। जब हमारा इवोल्यूशन हुआ मंकी से मैन की तरफ, तो हमारे जो इंसान थे वो दो पैरों में खड़े होकर चलने लगे। वेट एक बार में पूरा हंड्रेड परसेंट एक पैर पे आने लगा वाइल वॉकिंग। हिप जॉइंट जो है, हमारे कूल्हे का जो जॉइंट है वो थोड़ा अंदर की तरफ हो गया और हमारा नी और एंकल ये एक सिधाई में आ गए, जिसके कारण इफ़ेक्टिवली हमारा वेट जो है वो घुटने के अंदर की तरफ से पास होने लगा। इस कारण से अंदर से घुटना ज़्यादा घिसने लगा और सारे बुज़ुर्गों के लोग एज we as, जैसे जैसे हम वृद्धावस्था की तरफ जाते हैं, हमारे घुटने टेढ़े होने लगते हैं, घुटनों के बीच में गैप आने लगता है। जब हमारे घुटनों का कार्टिलेज यानी कि उसका गद्दा पूरा घिस जाता है, उस समय हम ग्रेड फोर आर्थराइटिस में पहुंच जाते हैं और यूजुअली सामान्यतः ग्रेड फोर आर्थराइटिस में टोटल नी रिप्लेसमेंट के अलावा कोई ऑप्शन बचता नहीं है। उस स्टेज से पहले अगर आप ग्रेड टू या ग्रेड थ्री आर्थराइटिस में हैं, जहां पर आपका कार्टिलेज बचा हुआ है और घुटने टेढ़े होने शुरू हो गए हैं, तो हम इस वेट बियरिंग एक्सेस को जो कि घुटने के अंदर से पास होती है उसे बाहर की तरफ शिफ्ट कर सकते हैं, ताकि वो उस भाग से जाने लगे हमारा वज़न जहां का कार्टिलेज अभी भी स्वस्थ है। इस ऑपरेशन को, इस शल्य क्रिया को हम बोलते हैं High tibial osteotomy, जहां पर पैर की हड्डी को ऊपर से थोड़ा सा काट कर और बाहर पैर को नीचे से बाहर की तरफ ले जाया जाता है, तब तक जब तक हमारा कूल्हा, हमारा घुटना और हमारा एंकल ये तीनों एक सिधाई में ना आ जाएं।
ये बहुत छोटा ऑपरेशन है, magnitude of surgery is not as compare to total knee replacement, उससे थोड़ी छोटे लेवल की सर्जरी आप इसे मान सकते हो और इसके रिजल्ट्स बहुत प्रॉमिसिंग हैं। इसके बाद कुछ रिस्ट्रिक्शंस जो टोटल नी रिप्लेसमेंट के बाद होती हैं, जैसे कि हाई एक्टिविटी स्पोर्ट्स नहीं कर सकते, हम जंपिंग नहीं कर सकते, हम रनिंग नहीं कर सकते, हम पूरा नीचे बैठ के स्क्वाट्स नहीं कर सकते कंफर्टेबली, पर ये सारे रिस्ट्रिक्शंस High tibial osteotomy के बाद नहीं होते। आप एकदम अपने नी को, अपने घुटने को वैसे यूज़ कर सकते हैं जैसे पहले करते थे। तो आज मैं इस पर्टिकुलर टॉपिक को ही डिस्कस करना चाहता था, but we will be talking more about more surgeries in coming months and weeks. The aim with the aim of salvaging the joint, अपने जोड़ को कैसे बचाना है नी रिप्लेसमेंट से पहले ही। इसके बारे में अगर कोई भी क्वेरीज हैं, आप इसके बारे में ज़्यादा जानना चाहते हैं, एग्जैक्टली क्या होती है सर्जरी, स्टेप्स क्या होते हैं, हीलिंग में क्या टाइम होता है, रिहैबिलिटेशन कितने दिन का होता है, वापस जिम में या स्पोर्ट्स में कब जा सकते हैं, इसकी लाइफ कितनी होती है, सक्सेस रेट क्या है, इन सारी क्वेश्चंस का अगर आपकी कुछ क्वेरीज हैं इसका मैं जवाब देता रहूँगा जैसे जैसे आपके सवाल आते रहेंगे, ताकि आप इस टॉपिक को ज़्यादा से ज़्यादा समझ सकें। फाइनेंशियली भी दिस ऑप्शन, ये वाला ऑप्शन जो है ज़्यादा चीप है as compare to total knee replacement. और सबसे बड़ी बात, हमें ये संतुष्टि होती है कि हमारा अपना घुटना, हमारे शरीर का जो अपना भगवान का दिया हुआ घुटना वही है, उसी से हम काम कर रहे हैं। Prosthesis have many other complications also. Loosening हो जाती है टोटल नी रिप्लेसमेंट की प्रोस्थेसिस में, प्रोस्थेसिस के साथ की बोन कच्ची होती है, वहाँ पर फ्रैक्चर के चांसेस ज़्यादा होते हैं, पेरीप्रोस्थेटिक फ्रैक्चर्स देखे जाते हैं। पर High tibial osteotomy के हील होने के बाद आपका घुटना पहले की तरह ही उतना ही मजबूत रहता है जितना पहले था। तो दोस्तों, इसी के साथ मैं आज आपसे आज्ञा लेना चाहूँगा। प्लीज़ मेरी रिक्वेस्ट है, आपके मन में कोई भी शंका है, संशय है, क्वेश्चंस हैं, क्वेरीज हैं, वो आप ज़रूर पोस्ट करिए। I will be very happy to answer them. Thank you very much.